नमस्कार न्यूज युग में आप सभी का स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ पूजा प्रत्थम युवाओं के संपूर्ण विकास के लिए कारी रग अंतराश्ची संस्ता जूनियर चैंबर इंटरनाशनल जोन 5 द्वारा आयोजित शोले मस्ती के गोले का आयोजित 12 और 13 अक्टूबर को The Hotel Gold Palace and Resort कूकस जैपूर में किया जा रहा है जूनियर चैंबर इंटरनाशनल का प्रमुख मुख्याले Chesterfield USA में है और भारतिय मुख्याले मुंबई में इस्तित है राजस्तान अध्यक्ष J.C. आइंशू सराफ ने बताया कि 11 अक्टूबर 2019 को शेत्रिय संचालक समीती की सभाता आयोजित किया जाएगा जिसमें राजस्तान जोन 5 की कतिविधियों पर विचार कर भविष्य की योशनाएं बनाई जाएगी और शेत्रि के विविन अध्यक्षों और युवाओं के द्वारा किये गए कालियों की आधार पर पुरस्क्रत करने का निर्न किया जाएगा शेत्रिय सभा का आयोजन जेसी आई जैपुर और सिस द्वारा किया जा रहा है 12 अक्टूबर को जोन 5 की राजस्तान शेत्रिय सभा सुभर 10 वजे से शुरू होगी जिसमें जेसी आई की धोजा खराने के साथ ही समवर्थी सत्रों की शुरूआत होगी रात्री में पुरसकार, वित्रण और भोज का आयोजन किया जाएगा साथ ही आने वाले वर्ष 2020 के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का भी चयन किया जाएगा वहीं 13 उक्तुबर को जोन 5 के राजस्थान अध्यक्ष जेसी अंशु सराफ इस वर्ष राजस्थान में किये गए कारियों का वेवरंड देंगे और साथ ही प्राप्तुई उपलब्धियों पर प्रकाश डालेंगे इस आफसर पर नमनोनित अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को शपत दिलवाई जाएगी जो कि जुनियर चेंबर इंटरनेशनल एक अंतराश्थ्री संस्था है ये 18 से 40 वर्ष के लोगों के लिए संस्था है और हमारा फोकस होता है कि हम इंडिविज्वल ग्रोथ करें उनको डेवलब करें ताकि वो जब 40 की मुरुपार कर लें और दूसरी संस्थाओं में जाए तो कुछ ऐसा योगदान दे पाएं जिससे पूरे देश का लाव हो इसके अलावा हम बहुत सारे समाजिक कारिय करते रहते हैं इस साल राजस्थान में जो हमारा सबसे मुख्य काम था वो था त्रिप्ती जिस प्रोजेट का नाम था त्रिप्ती अफाइट अगेंस्ट रंगर वर्ष भर जो हमने काम किया सभी लोगों ने पूरे राजस्थान के कोने कोने से उनका हम 11-13 अक्टूबर को जैपूर में जोन कॉन्फरेंस करने जा रहे हैं और हम उस कॉन्फरेंस में उन सभी को पुरिस्कृत करेंगे साथे साथ मैं पूरे वर्ष भर किये के काम का बेवरा प्रस्तुत करूँगा और अगामी वर्ष के जो कारे कारणी होगी उनका चुनाव करेंगे हमारी संस्था बहुत तरीके से समाज में जो भी हेल्प हो सकती है वो करती है जैसे कि हमारी संसा JCI जैपूर Oasis ने एक स्कूल को गोद लिया हुआ है जहां पर हम बहुत तरीके के प्रोग्राम करते हैं हमने sanitary pads distribute किये हैं बच्चों को समझाया है कि विल distribute ही नहीं हर महीने वहां पर जाके उसको refill करना होता है और वहां पर सबको समझाना होता है कि यह क्यों use करें इससे क्या help हो सकती है फिर हमारे कुछ national programs होते हैं सुजल clean water उसमें आरो water purifier स्कूल के अंदर समाज के अंदर लगाते हैं फिर कुछ हमारे program होते हैं जैसे sanitation के उपर हो गया है toilets के उपर होता है कि हमने toilets कराई फिर हमने पूरे साल इस साल शनीवार को प्रोजेक्ट रिप्ति के अंतरगत जैपुरिया hospital के बाहर जो patients आते हैं उनके attendance के लिए मुफ्त में घर जैसा खाना बनवाके उनको distribute किया वो हमारा एक बहुत अच्छा और बहुत ही successful project था जो हम year end तक continue रखेंगे और हमारी कोशिश है कि ये कभी बंद ही ना हो शोले मस्ती के गोले में जो पूरे राज्य से पूरे zone 5 से हमारे पास 400 से ज़्यादा participants आएंगे उनके लिए हमने बहुत सारी activities रखी है जैसे quiz है एक JCI quiz होता है एक हमने शोले quiz रखा है एक EPS होता है जहां पर युवाओं को बच्चों को दो मिनिट के दौरान एक topic के उपर बुलना होता है और उनकी judging होती है बहुत सारे formats के उपर फिर एक शोले skit रखा है जिसमें एक छोटा सा नाठक प्रस्तुत किया जाएगा एक chapter के दौरा ऐसे बहुत सारी activities हमने रखी है हाँ इसमें awards मिलते हैं इसमें recognitions रहते हैं certificates, medals ये सब सब को दिये जाएंगे judges दौरा जो पूर्व अध्यक्ष होते हैं हमारे zone के, जो हमारे zone के पुराने mentors होते हैं वही हमारे जाजों के हैं जैसे एकी सापना 60 वर्ष पूर्व होई थी और एक ये अग्रणिये युवाओं की संस्ता है मैं सभी युवाओं से अपील करता हूँ कि भारी से भारी मात्रा में संस्ता से जुड़ें और समाज के प्रती अपना कुछ योगदान दे शोले मस्ती के गोले zone con 2019, JCI zone 5 की zonal conference है जिसकी theme हमने शोले movie के उपर रखी है और इसमें बहुत सारी activities होंगी जो की movie से related होंगी जिसमें की लोगों को मज़ा भी आएगा कुछ सीखने का मौका भी मिलेगा इसमें networking और fellowship और जो पूरे साल में जिन लोगों ने अच्छा कारे किया है उनको समानित किया जाएगा फिलाल के लिए समाचारों में इतना ही बाकी खबरों के अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे है खबरों का युक न्यूस युक